ध्यान देने योग्य ज़रूरी बातें। सर्दियों में गुड़ की चाय पीने के स्वास्थ्य लाभ। गुड़ एक प्रकार की अपरिष्कृत चीनी है जो गन्ने के रस या ताड़ के रस से बनाई जाती है। इसका उपयोग आमतौर पर दक्षिण एशियाई और अफ्रीकी व्यंजनों में स्वीटनर के रूप में और विभिन्न व्यंजनों में स्वाद जोड़ने के लिए किया जाता है। गर्म पानी या दूध में गुड़ घोलकर बनाई जाने वाली गुड़ की चाय कई देशों में एक लोकप्रिय पेय है। इसे अक्सर अदरक, इलायची या दालचीनी जैसे मसालों के साथ स्वादिष्ट बनाया जाता है। स्वास्थ्य लाभ के मामले में गुड़ की चाय कुछ फायदे दे सकती है। गुड़ आयरन, मैग्नीशियम और पोटेशियम जैसे खनिजों से भरपूर होता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं। हालांकि यह अभी भी एक प्रकार की चीनी है और इसका सेवन कम मात्रा में किया जाना चाहिए। नंबर एक, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। गुड़ की चाय में जिंक और सेलेनियम जैसे आवश्यक खनिज होते हैं जो प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देने में मदद करते हैं। एक मजबूत प्रतिरक्षा प्रणाली शरीर को विभिन्न संक्रमणों और बीमारियों से बचाती है। नंबर दो, गर्माहट प्रदान करता है। गुड़ की चाय गर्म और सुखदायक होती है जो इसे सर्दियों के दौरान एक आदर्श पेय बनाती है। यह शरीर को गर्म रखने में मदद करता है और सर्दी खांसी से तुरंत राहत देता है। नंबर तीन, सांस संबंधी समस्याओं से राहत दिलाता है। गुड़ की चाय अपने कफ निस्सारक गुणों के लिए जानी जाती है जो छाती में जमाव को दूर करने और अस्थमा, ब्रोंकाइटिस और खांसी जैसी श्वसन समस्याओं से राहत दिलाने में मदद करती है। नंबर चार, शरीर को डिटॉक्सिफाई करता है। गुड़ की चाय में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट विषाक्त पदार्थों और अशुद्धियों को दूर करके शरीर को डिटॉक्सिफाई करने में मदद करते हैं। यह लीवर को साफ करता है और समग्र पाचन में सुधार करता है। नंबर पाँच, रक्तचाप को नियंत्रित करता है। गुड़ की चाय में पोटेशियम होता है जो रक्तचाप के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है। गुड़ की चाय के नियमित सेवन से रक्तचाप को स्वस्थ बनाए रखने में मदद मिल सकती है, जिससे हृदय रोगों का खतरा कम हो जाता है। नंबर छः, पाचन में सुधार लाता है। गुड़ की चाय पाचन एंजाइमों को उत्तेजित करती है, जिससे पाचन बेहतर होता है। यह कब्ज, सूजन और अपच जैसे पाचन विकारों को रोकता है। नंबर सात, आयरन से भरपूर। गुड़ की चाय आयरन का एक उत्कृष्ट स्रोत है जो लाल रक्त कोशिकाओं के उत्पादन में मदद करती है। नियमित रूप से गुड़ की चाय का सेवन करने से आयरन की कमी से होने वाले एनीमिया से बचा जा सकता है। नंबर आठ, वजन घटाने को बढ़ावा देता है। गुड़ की चाय एक प्राकृतिक स्वीटनर है जो अस्वास्थ्यकर मीठे स्नैक्स की लालसा को नियंत्रित करने में मदद करती है। यह मेटाबॉलिज्म में भी सुधार करता है और वजन घटाने में सहायता करता है। नंबर नौ, जोड़ों के दर्द से राहत दिलाता है। गुड़ की चाय में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो जोड़ों के दर्द और सूजन को कम करने में मदद करते हैं। इसके नियमित सेवन से गठिया और जोड़ों से जुड़ी अन्य समस्याओं से राहत मिल सकती है। नंबर दस, ऊर्जा प्रदान करता है। गुड़ की चाय कार्बोहाइड्रेट से भरपूर होती है, जो शरीर को तुरंत ऊर्जा प्रदान करती है। यह एक उत्कृष्ट प्राकृतिक ऊर्जा बूस्टर है, खासकर सर्दियों के दौरान जब शरीर को अधिक गर्मी और ऊर्जा की आवश्यकता होती है। नंबर ग्यारह, मौसमी बीमारियों से बचाव। गुड़ की चाय पीने से सर्दी में होने वाली खांसी, जुकाम और फ्लू के लक्षणों को कम करने में मदद मिलती है। यह शरीर को अंदरूनी तौर पर गर्म रखने के साथ सर्दी लगने से बचाती है। इसमें मौजूद विटामिन और मिनरल्स शरीर को इन्फेक्शन से बचाते हैं और बॉडी को हेल्दी रखते हैं। नंबर बारह, इम्यूनिटी मजबूत करे। सर्दी में कमज़ोर इम्यूनिटी के कारण हम जल्दी जल्दी बीमार पड़ते हैं। गुड़ में भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है, जो शरीर की इम्यूनिटी को मजबूत करने के साथ कई तरह की बीमारियों से बचाव करता है। अगर आप भी सर्दी में इम्यूनिटी को बढ़ाना चाहते हैं तो डाइट में गुड़ की चाय को शामिल करें। नंबर तेरह, थकावट दूर करें। सर्दी में गुड़ की चाय पीने से शरीर की थकावट दूर होने के साथ कमज़ोरी दूर होती है। गुड़ में प्रचुर मात्रा में आयरन पाया जाता है, जो शरीर को हेल्दी रखने के साथ थकान को दूर करता है। गुड़ की चाय पीने से शरीर में रेड ब्लड सेल्स का निर्माण होता है, जिससे शरीर में खून की कमी दूर होती है। नंबर चौदह, कोल्ड और फ्लू से बचाए। यदि आप गुड़ वाली चाय में कुछ हर्ब्स जैसे लौंग, दालचीनी, अदरक, तुलसी आदि डालते हैं तो चाय एंटीऑक्सीडेंट्स और एंटीवायरल हो जाती है। ऐसे में सर्दी, ज़ुकाम और खांसी में गुड़ की चाय पीना आरामदायक साबित होता है। दरअसल गुड़ की तासीर गर्म होती है, जो सर्दियों में शरीर को अंदर से गर्म रखता है। इस चाय को आप विंटर सीजन में भी पी सकते हैं ताकि खांसी ज़ुकाम से बचाव हो सके। नंबर पंद्रह, एनीमिया करे दूर। शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा बनाए रखने के लिए आयरन बहुत ज़रूरी होता है। गुड़ में आयरन भरपूर मात्रा में होता है। आयरन लाल रक्त कोशिकाओं को फेफड़ों और शरीर के विभिन्न हिस्सों तक ऑक्सीजन पहुंचाने में मदद करता है। प्रतिदिन गुड़ की चाय पीने से शरीर में आयरन की आवश्यकता पूरी होती है। साथ ही शरीर बेहतर कार्य करने के लिए आयरन को अवशोषित करता है। शरीर में खून की कमी से जूझ रहे हैं तो आप प्रतिदिन एक बार गुड़ की चाय ज़रूर पिएं। नंबर सोलह, पेट की मरोड़ में राहत। यदि आप पेट की मरोड़ की समस्या से जूझ रहे हैं तो आपको गुड़ की चाय का सेवन ज़रूर करना चाहिए। इसके लिए आप अदरक को पानी में अच्छे से उबालकर उसमें थोड़ा गुड़ मिलाकर पिए। आपको पेट में मरोड़ की समस्या से जल्द निजात मिल जाएगी।
नंबर सत्रह, सर्दी, जुकाम, खांसी और गले की खराश से निजात। सर्दियों में खांसी जुकाम की परेशानी आम होती है, लेकिन अगर आप गुड़ वाली चाय पीते हैं तो इससे आप इन छोटी छोटी समस्याओं से बचे रहते हैं। वहीं अगर आपके गले में खराश है तो भी आप जल्दी ठीक हो जाते हैं। दरअसल गुड़ की तासीर गर्म होती है। ये शरीर को गर्माहट देने और इम्यूनिटी बढ़ाने का जरिया माना जाता है। इसके लिए आप गुड़ की चाय में अदरक, काली मिर्च और तुलसी पत्ता डालकर पिएं। इससे कफ और जुकाम की समस्या छूमंतर हो जाएगी। नंबर अठारह, माइग्रेन की दिक्कत से छुटकारा। अगर आपको माइग्रेन या फिर सिर दर्द हो तो गाय के दूध में गुड़ की चाय बनाकर पीनी चाहिए। इससे माइग्रेन में बहुत आराम मिलता है। नंबर उन्नीस, सेहतमंद और निखरी त्वचा। आपको अगर पिंपल्स या दूसरी स्किन प्रॉब्लम है तो आप गुड़ वाली चाय पी सकते हैं। गुड़ के सेवन से स्किन को भी बहुत फ़ायदा होता है। नंबर बीस, खून की कमी होती है दूर। एनीमिया यानी शरीर में खून की कमी होने पर गुड़ की चाय का सेवन फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि गुड़ की चाय आयरन से भरपूर होती है, जो लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण में मदद करता है। इससे हीमोग्लोबिन का स्तर बढ़ता है और खून की कमी दूर होती है। गुड़ की चाय बनाने का तरीका। गुड़ की चाय बनाने के लिए पैन में दो कप पानी रखें। जब पानी उबल जाए तो इसमें चाय की पत्ती, अदरक, इलायची और दालचीनी को डालकर उबालें। अब दो मिनट बाद इसमें दूध डालकर चाय को अच्छे से पकाएं। जब चाय पक जाए तो इसे छानकर कप में करें। अब इस कप में स्वाद अनुसार गुड़ को डालकर मिक्सचर करें। आपकी गुड़ की चाय तैयार है। गुड़ की चाय बनाते समय एक बात का विशेष तौर पर ध्यान रखें कि इसको चाय बनाते समय न डालें, ऐसा करने से चाय फट सकती है। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन पर सेट कर लें कि आपको हमारी अच्छी अच्छी वीडियो देखने को मिले। हमेशा खुश और स्वस्थ रहें और हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।